जमो के पहाड़ी इलाकों में रात से हो रही बारश की वज़े से चिनाब दरिया का जलस्तर खत्रे के निशान तक पहुँच गया है जलस्तर को देखते हुए अलर्ट जारी कर दिया गया है और सभी लोगों को दरिया से दूर रहने की हिदायत दी गई है वहीं चिनाब के आसपास बसे रहाईशी इलाकों में भी रहने वाले लोगों को सचेट कर दिया गया है और ये लोग भी दरिया पर नजर रखे वे हैं इसे पैंचन दा का रहा है अमरान खान दा जी मनोशिना साहब आप जम्मू के दौरे के ओपर आए हुए हैं और इस मोके के ओपर मैं आपके समक्ष कुछ बातें रखना चाहता हूँ और ये वीडियो रिकॉर्डिड मेमरेंडम भी आपको भीज रहा हूँ और कोशिश भी करूँगा कि आप से मुलकात हो सके अगर आपके पास समय हो तो लेकिन बड़े दुक की बात ये है कि बहुत से इलाकों में भाड़ आया है और अखनूर के गुजर बश्तियां कोटली फट्टू और जो भी इलाके हैं वहां के जो चिनाव के पास गाउं बशे हुए हैं गुजर बश्तियां हैं उनके तमाम मवेशी माल बकरियां गाएं और मंजें और सारे कुले बह गए हैं और मैं यही वीडियो मैं अपने डिविजनल कमिशर साब को भी बेज रहा हूँ हूँ और मैं यह चाहूँगा कि आप इन जहां जहां भाड़ आई है जम्मु क्शेतर में वहां पे दोरा करें अखनूर पे जाकर के इन गुजर वस्त का जाइजा लें और डिविजनल कमिशर जम्मु रमेश कुमार जी को भी हिदायत करें और डिसी जम्मु को भी हिदायत करें कि वह इन इलाकों में जाकर के जहां पे भारी नुकसान हुआ है यह अखनूर की गुजर वस्तियों में कोटली, फत्तू और जो और भी बहुर सी बच्टियां है वहां जाके श्रॉयम वहां पे मुआइना करें नमबर एक नमबर दो इनका बारी नुक्सान हुआ है और इसके साथ साथ कुछ और भी बाते में आपके समक्ष रखना चाहता हूं मेरे बेरोजगार जमू का बेहद परेशान है